दोस्तों, आजकल उत्तर भारत में इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ने लग गई है कि एक एसी जो पहले एक लग्जरी होता था, आज वो एक नेसेसिटी बन चुका है। तो आज की इस वीडियो में हम कंपेयर करने वाले हैं चार एसी बनाने वाली कंपनियों को डिफरेंट पैरामीटर पे। तो दोस्तों, ये कंपैरिजन होने वाला है हमारा Voltas, Blue Star, Hitachi और इन तीनों ही कंपनियों के जो एसी बनाती है दोस्तों, वो है अंबर एंटरप्राइजेस। तो दोस्तों, अंबर एंटरप्राइज देखिए अभी एसी के अलावा earbuds, microwave oven, washing machine भी बनाने लग गई है। तो दोस्तों, इन चारों कंपनियों को आज हम डिफरेंट पैरामीटर पे कंपेयर करेंगे। सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं इन कंपनियों की मार्केट कैप से। तो Voltas की मार्केट कैप है चौवालीस हजार नौ सौ नब्बे करोड़, Blue Star की मार्केट कैप है बत्तीस हजार चार सौ चौदह करोड़ रुपए, अंबर की है बारह हजार एक सौ छब्बीस और वही हिताची की है चार हजार आठ सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए। इस लिस्ट की सबसे छोटी कंपनी है। अब हम देखते हैं प्राइस टू अर्निंग रेशियो, यानी कि अगर आपको इन कंपनियों में एक रुपया कमाना है तो आपको एडवांस में इन कंपनियों को कितने पैसे देने होंगे। तो price to earning ratio Voltas का एक सौ अठहत्तर पॉइंट चार काफी महंगा है, Blue Star के अंदर 73.68, Amber एंटरप्राइजेस के अंदर है 91.2 और हिताची का price to earning ratio zero है, क्योंकि ये कंपनी अभी तक देखिए लॉस में थी, लेकिन इसने इस क्वार्टर में क्यू फोर क्वार्टर में एक अच्छा प्रॉफिट बनाया है पिछले साल के मुकाबले। तो अब हम यहाँ पे पॉइंट देंगे, Voltas को पॉइंट मिलते हैं दो, Blue Star को मिलते हैं चार, अंबर को तीन और हिताची को मिलता है जीरो पॉइंट। अब हम देखते हैं ईवी बाई इबिटा। तो Voltas के अंदर है 76.2, Blue Star के अंदर है 45.3, अंबर का है 23.8 और हिताची के अंदर है पाँच सौ सैंतालीस, काफी ज्यादा है। तो पॉइंट देंगे Voltas को दो, Blue Star को तीन, अंबर को चार और हिताची को मिलता है एक पॉइंट। अब हम देखते हैं प्राइस टू बुक वैल्यू, यानी कि इन कंपनियों का शेयर का भाव अपनी बुक वैल्यू के मुकाबले कितना ऊपर या नीचे इस समय ट्रेड कर रहा है। तो प्राइस टू बुक वैल्यू जितनी कम होगी उतनी अच्छी मानी जाती है। तो price to book value Voltas के अंदर है 7.72 टाइम्स, Blue Star के अंदर है 12.4 टाइम्स, अंबर की है 5.87 और वहीं हिताची की है 8.4 टाइम्स। तो पॉइंट देंगे Voltas को तीन, Blue Star को एक, क्योंकि उसकी सबसे ज़्यादा है, अंबर की सबसे कम है तो उसे मिलते हैं चार और वहीं हिताची को मिलते हैं दो पॉइंट। अब हम देखते हैं प्राइस टू सेल्स रेशो, यानी कि इन कंपनियों का जो शेयर का भाव है अपनी सेल्स के मुकाबले कितना ऊपर या नीचे समय चल रहा है। तो ये भी देखिए जितना कम होगा उतना अच्छा माना जाएगा। तो Voltas के अंदर है 3.6 टाइम्स, Blue Star के अंदर है 3.35 टाइम्स, अंबर का है 1.8 और हिताची का है 2.55। तो पॉइंट मिलते हैं Voltas को एक, Blue Star को दो, अंबर को मिलते हैं चार और हिताची को मिलते हैं तीन पॉइंट। अब हम देखते हैं करंट रेशियो, यानी कि अगर मान लीजिए इन कंपनियों को अपना कोई लोन चुकाना है एक साल के अंदर, तो कौन सी कंपनी अच्छे ढंग से दे सकती हैं। अब देखिए यहाँ पर एक रेशियो निकल के आता है जो कि एक से ऊपर और तीन से नीचे रहना चाहिए। तो Voltas का है 1.34, Blue Star का है 1.3, अंबर का है 1.05 और हिताची का है 1.2। तो ये रेशियो देखिए सभी कंपनियों का अच्छा है, तो इसलिए हमने सभी को चार चार पॉइंट दिए हैं।
अब हम देखते हैं क्विक रेशो। मान लीजिए इन कंपनियों का अपना कोई लोन चुकाना है एक से दो महीने के अंदर काफ़ी कम समय में, तो क्या ये कंपनियां दे सकती हैं? तो यहाँ पे देखिए एक रेशो निकल के आता है जो कि एक से ऊपर ही होना चाहिए हर हाल में। तो Voltas के अंदर point nine seven, blue star का है पॉइंट नाइन फोर, Amber का पॉइंट सेवन सेवन और हिताची के अंदर पॉइंट फाइव टू। तो ये रेशो देखिए किसी भी कंपनी का अच्छा नहीं है, तो हमने किसी भी कंपनी का कोई भी पॉइंट नहीं दिया है। अब हम देखते हैं डेट टू इक्विटी रेशो। मान लीजिए इन कंपनियों के पास अगर खुद का एक रुपया है तो इस एक रुपये के सामने कितने पैसे का इन पे कर्ज है, तो ये रेशो देखिए अब हर हाल में एक से नीचे ही रहना चाहिए। अगर किसी कंपनी जीरो होगा तो फिर सबसे अच्छा माना जाएगा। तो Voltas का पॉइंट वन थ्री, blue star का पॉइंट जीरो नाइन, Amber का पॉइंट सेवन फाइव और हिताची का है पॉइंट जीरो एट। तो हमने यहाँ पे देखिए Amber को छोड़कर बाकी को हमने सभी को चार पॉइंट दिए हैं, क्योंकि Amber का देखिए इनसे थोड़ा ज़्यादा है। अब हम देखते हैं रिटर्न ऑन इक्विटी। मान लीजिए जिन शेयर होल्डर ने इन कंपनियों में पैसा लगाया है, बदले में अब कंपनी उन्हें कितना पैसा वापस दे रही है, तो ये रिटर्न ऑन इक्विटी जितना ज़्यादा होगा उतना अच्छा माना जाएगा। तो Voltas का आर ओ ई है 22.77%, Blue star के अंदर है 32.06%, Amber का है 3.06 और वही हिताची का माइनस में 11.74%। तो पॉइंट देंगे Voltas को तीन, Blue star को चार, Amber को दो और हिताची को हमने कोई भी पॉइंट नहीं दिया है। अब हम चेक करते हैं रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, यानी कि इन कंपनियों ने अब देखिए कहीं ना कहीं कोई मशीनरी लगाई है, कोई फैक्ट्री लगाई है, तो वहां से कंपनियां कितना रिटर्न जनरेट कर पा रही हैं। तो ये भी देखिए जितना ज़्यादा होगा उतना अच्छा माना जाएगा। तो Voltas का आर ओ सी है 24.08%, Blue star का 34%, 5.9 Amber का और वही हिताची का माइनस है 12.32%। तो पॉइंट देंगे Voltas को तीन, Blue star को चार, Amber को दो और वही हिताची को फिर से कोई पॉइंट नहीं मिलता है। अब देखते हैं डिविडेंड यील्ड। अब देखिए डिविडेंड यील्ड जिस कंपनी की जितनी ज़्यादा होगी यानी कि उस कंपनी में उतना ही अच्छा डिविडेंड आपको मिलेगा। तो Voltas में पॉइंट थ्री वन, पॉइंट फोर फोर है Blue star का और वही Amber और हिताची के अंदर ये जीरो जीरो परसेंट है। तो हमने केवल Blue star और Voltas को दिए चार चार पॉइंट, बाकी किसी को भी हमने कोई पॉइंट नहीं दिया है। तो अब हम चेक करते हैं ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन। तो Voltas के अंदर है two point six nine percent, Blue Star का है सिक्स पॉइंट एट सेवन, Amber का है सेवन पॉइंट टू सेवन और वही हिताची का माइनस जीरो पॉइंट जीरो सेवन। तो पॉइंट देंगे Voltas को दो, Blue star को तीन, Amber को चार और वहीं पे हिताची को कोई पॉइंट नहीं मिलता है। अब हम चेक करते हैं शेयर होल्डिंग, यानी कि इन कंपनियों के अंदर प्रमोटर का कितना हिस्सा है, एफ I D का कितना स्टेक्स है और कितनी म्यूचुअल फंड स्कीम्स ने इन चारों कंपनियों का अपने पोर्टफोलियो का हिस्सा बनाया हुआ है। तो प्रमोटर का स्टेक्स Voltas के अंदर है 30.30%, वहीं Blue star के अंदर है 36.5, Amber के अंदर है 40.31 और वही हिताची के अंदर सबसे ज्यादा है 74.25%। एफ I D की बात करें तो Voltas के अंदर है 54.18, Blue star के अंदर है 40.2, Amber के अंदर है 40.96% और वहीं हिताची के अंदर है 9.38%। म्यूचुअल फंड देखते हैं अब तो Voltas को लिया 34 ने, Blue star को लिया 27, Amber को लिया 16 और वहीं हिताची को लिया हुआ 7 म्यूचुअल फंड स्कीम्स ने। अब चेक करते हैं कई कंपनियों के जो प्रमोटर ने अपना शेयर गिरवी रख के मार्केट से कोई पैसा तो नहीं उठाया है। तो देखिए प्लेजिंग Voltas, Blue star और Amber में जीरो जीरो है, लेकिन हिताची में 32.32% प्रमोटर ने अपना स्टिक्स गिरवी रखा हुआ है। तो यहाँ पे देखिए सभी को मिलते हैं चार चार, केवल हिताची को मिलते हैं जीरो पॉइंट। अब हम देखते हैं कि इन कंपनियों ने लेटेस्ट कोई डिविडेंड बोनस या स्प्लिट अनाउंस किया है। तो देखिए अभी तक किसी भी कंपनी ने ऐसा कुछ भी अनाउंस नहीं किया है। अब हम चेक करते हैं, मान लीजिए आपने एक लाख रुपए इन्वेस्ट किया इन चारों कंपनियों में ठीक आज से पाँच साल पहले, तो आज आपके पैसे कितने बनते? तो पाँच साल पहले अगर आप एक लाख रुपए इन्वेस्ट करते Voltas में तो आपके बनते आज कुछ दो लाख उन्नीस हजार रुपए। वहीं सेम पीरियड के अंदर आपके Blue star में बन जाते तीन लाख तिरानवे हजार रुपए। वहीं सेम पीरियड के अंदर आपके Amber में बनते चार लाख पैंतीस हजार और हिताची के अंदर अगर आप पाँच साल पहले एक लाख रुपए लगाते तो आज आपके वहां पर आपको नुकसान ही हो रहा होता कुछ चार सौ पाँच सौ रुपए का। अब हम चेक करते हैं हमारा फाइनल स्कोर। तो फोर्थ रैंक वाले को मिले चौदह पॉइंट, नाम है हिताची। थर्ड रैंक वाले को मिले हैं बत्तीस पॉइंट, नाम है Voltas। सेकंड रैंक पे तैंतीस पॉइंट के साथ है Blue star और फर्स्ट रैंक पे थर्टी फोर पॉइंट के साथ है Amber एंटरप्राइजेस। दोस्तों इन चारों कंपनियों में से आपको कौन सी कंपनी पसंद है और कौन सी कंपनी आपके पोर्टफोलियो में है आप मुझे जरूर बता के जाए। और हाँ दोस्तों, ये वीडियो केवल मैंने आपके इन्फॉर्मेशन के लिए बनाई है, इसके आधार पे आप इन्वेस्टमेंट का कोई भी डिसीजन लेने से पहले आप अपनी स्टडी जरूर कर लें। तो दोस्तों अब मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।